जय हिंद फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? कक्षा 11 के विद्यार्थियों के लिए आज मैं लेकर आई हूँ विषय जीव विज्ञान का सिलेबस। स्टूडेंट्स, इस वीडियो के अंदर मैं आपको जीव विज्ञान यानी कि बायोलॉजी के सिलेबस के बारे में बताने वाली हूँ। मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि कौन-कौन से आपके यूनिट्स हैं एंड कौन-कौन से आपके चैप्टर्स हैं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। स्टूडेंट्स, सारे सब्जेक्ट्स की तरह यहाँ पर भी हमारा 100 मार्क्स का ही पेपर होगा, जिसमें से 30 मार्क्स आपके प्रयोगात्मक कार्य के होंगे, यानी कि जो भी आपके प्रोजेक्ट्स होते हैं, प्रोजेक्ट वर्क होता है या कोई भी आपकी एक्टिविटीज़ होती हैं उनके। देन 70 मार्क्स का आपका पेपर आएगा। सो स्टूडेंट्स, हम देखते हैं कि 70 मार्क्स का पेपर जो कि हमें 3 आवर्स में सॉल्व करना है, उसके अंदर हमारे कौन-कौन से शीर्षक हैं और उनमें से कितने-कितने अंक का हमारा पेपर आएगा। जैसे कि जो हमारी पहली यूनिट है उसमें है सजीव जगत की विविधता। इसमें हम पढ़ेंगे जितने भी लिविंग थिंग्स हैं, जितने भी जीवित प्राणी हैं इस धरती पे, चाहे वो पेड़ पौधे हों, इंसान हो या जानवर हो, उनके अंदर कैसे विविधता है। विधि-, विविधता का मतलब होता है डिफरेंट है कैसे वो। देन जो हमारा दूसरा यूनिट है वो है जंतुओं और पौधों की संरचनात्मक संगठना। इसके अंदर हम देखेंगे कि उनका जो अंदर का स्ट्रक्चर है, प्लांट्स का और एनिमल्स का जो अंदर की संरचना है, कैसे वो अपनी बॉडी को न्यूट्रिशन दे रहे हैं, कैसे वो अपनी बॉडी को अच्छा कर रहे हैं, ठीक है, कैसे वो ग्रो कर रहे हैं, ये हम पढ़ेंगे। देन जो हमारा थर्ड चैप्टर है वो है कोशिका के बारे में, सेल्स के बारे में। देन पादप और मानव कार्य की, ये सारी हमारी यूनिट्स हैं। इसमें आप देख सकते हैं कि ये जो हमारी 4 और 5 वाली यूनिट है इसमें से 18 18 मार्क्स का आया हुआ है, तो ये इंपॉर्टेंट है। ओके, अब हम चलते हैं अपनी पहली इकाई की ओर। जो हमारी पहली इकाई है उसके अंदर हमें सजीव जगत की विविधता के बारे में पढ़ना है और जो हमारा पेपर है वो आएगा 7 मार्क्स का। यानी कि यहाँ पे जो आपको 4 चैप्टर्स दिए गए हैं इनमें जो भी टॉपिक्स हैं उन्हें आप जान लें। जैसे कि इसमें जो हमारा पहला है सजीव जगत, इसमें आप पढ़ेंगे जैव विविधता के बारे में, देन वर्गीकरण की आवश्यकता, जीवन के 3 डोमेन कौन-कौन से हैं, उसके बाद जीव जगत का वर्गीकरण, 5 जगत वर्गीकरण क्या है, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, ये सारे भी आप पढ़ेंगे। लाइकेन क्या होता है, वायरस एंड वायराइड्स, वही जो आप पहले से पढ़ते आए हैं वही सारा है, बस उससे थोड़ा सा टफ हो गया है, कुछ नए टॉपिक्स आ गए हैं। देन आप पढ़ेंगे वनस्पति जगत, पौधों के प्रमुख लक्षण एवं प्रमुख समूहों में वर्गीकरण तथा उनके उदाहरण, जैसे कि इंसानों को या हमने ये जो हमारे, अ, वो होते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म, सूक्ष्म जीव जो होते हैं, इनको हमने अलग-अलग तरह से समूह बना रखे हैं। वैसे ही पौधों के भी समूह हैं, जैसे एल्गी, बायोफाइटा, टेरी, टेरिडोफाइटा, ठीक है, जिम्नोस्पर्म्स, उसके बाद हम पढ़ेंगे जंतु जगत के बारे में। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये चार हैं इस इकाई के अंदर, इन्हें आप देख लीजिए, आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये काफ़ी इजी यूनिट होती है वैसे तो, क्योंकि इसमें सारा का सारा बायो का है। बायो स्टूडेंट्स को मोस्टली इजी ही लगती है, और फिर उसमें भी आपका किसका है ये, प्लांट्स एंड एनिमल्स का। ओके, अब हम चलते हैं अपनी दूसरी इकाई की ओर। दूसरी जो इकाई है उसमें संरचना के बारे में पढ़ना है। ठीक है, संरचना में भी देखिए क्या क्या है इसके अंदर। पुष्पी पौधों की शारीरिकी, पुष्पी पौधों की आकारिकी, जंतुओं की संरचनात्मक संगठना, ये सारे आ, क्या है हमारे चैप्टर्स हैं। इसमें आप मेंढक के बारे में पढ़ेंगे, जो आपका मेंढक है उसके अलग अलग तंत्र जो हैं उसको आप देखेंगे कि पाचन तंत्र, परिसंचरण तंत्र, श्वसन तंत्र, तंत्रिका तंत्र एंड जनन तंत्र, ये सारे आप उसकी बॉडी के अंदर देखेंगे कहाँ पे मौजूद होते हैं। उसके बाद जो हमारी इकाई तीन है वो है कोशिका। कोशिका यानी कि सेल्स की इकाई, कोशिका जीवन की इकाई, कोशिका सिद्धांत एवं कोशिका जीवन की आधारभूत इकाई। ठीक है, प्रोकार्योटिक सेल्स, यूकार्योटिक सेल्स के बारे में पढ़ेंगे आप, सेल एनवेलप क्या होता है ये जानेंगे, और भी कई सारे टॉपिक्स हैं। मतलब जो सेल होता है ना हमारा, जो कोशिका होती है उसके देखो कई सारे अंदर उसके पार्ट्स होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया, उसका कंकाल, ठीक है, सेंट्रियोल्स, केंद्रक है ना, न्यूक्लियस यानी केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस। तो ये जो सारी चीज़ें होती हैं उनके बारे में इसमें आप थोड़ा डीपली स्टडी करोगे। आपने क्लास नाइन्थ में भी पढ़ा होगा चैप्टर, ये उससे थोड़ा सा डिफरेंट होने वाला है। उसके बाद आप पढ़ेंगे जैविक अणुओं के बारे में, देन कोशिका चक्र एवं कोशिका विभाजन, ये भी आप पढ़ेंगे, कोशिका का विभाजन करना। उसके बाद इकाई चार की ओर चलते हैं। इकाई चार के अंदर आपकी पादप कार्य की है। पादप यानी कि पौधों के बारे में आप पढ़ेंगे, पौधों में श्वसन, पादप वृद्धि एवं परिवर्धन, इसके अंदर आप एटीपी के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, इसमें से कभी-कभी ना क्वेश्चन आता है स्टूडेंट्स, ठीक है, ये आप पढ़ लेना अच्छे से। इसके अंदर कई सारे आपके टॉपिक्स हैं, तो मैं तो ये कहना चाहूँगी आपसे कि आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर अपने पास रख लो, ताकि आपको आगे ये काम आएगा जब आप पेपर की तैयारी करोगे। अभी हाफ ईयरली के एग्जाम्स भी आने वाले हैं कुछ ही टाइम में, टाइम आपको पता नहीं चलेगा। अगली यूनिट की ओर चलते हैं, वो है मानव कार्यकी वाली यूनिट। ये भी 18 मार्क्स का आएगा। इसके अंदर आप जो चैप्टर्स हैं वो देख लीजिए, जैसे कि इसमें आपका चैप्टर है श्वसन एवं गैसों का विनिमय, देन परिसंचरण एवं देह तरल, उत्सर्जी उत्पाद एवं निष्कासन। ये सारे चैप्टर्स इंपॉर्टेंट हैं एंड ये थोड़े से टफ चैप्टर्स भी होते हैं, कुछ बच्चों को टफ लगते हैं, तो आप इनकी भी डीप में स्टडी कर लेना। आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको आगे प्रॉब्लम ना आए। ओके, तो ये था हमारा फाइव यूनिट्स के सारे चैप्टर्स का कि हमें क्या-क्या पढ़ना है।
जो लास्ट का चैप्टर है वो है रासायनिक समन्वयन एवं नियंत्रण, अंतस्रावी ग्रंथियां और हार्मोन, मानव अंतस्रावी तंत्र, हाइपोथैलेमस, जो हमारे ग्लैंड्स हैं, जैसे थायराइड ग्लैंड है, पैथ पैराथायरॉयड ग्लैंड है, एड्रिनल ग्लैंड है, कैसे हमारी बॉडी में हार्मोन्स बनते हैं, किसी को बौनापन क्यों हो जाता है, हार्मोन का जो बेसिक रोल है, ठीक है, मधुमेह की बीमारी जैसे हो जाती है किसी को, तो ये सारी डिजीज़ के बारे में, बीमारियों के बारे में भी हम पढ़ेंगे। उसके बाद ही आपका नीचे प्रयोगात्मक कार्य दिया गया है थर्टी मार्क्स का। कौन कौन से प्रयोग हैं, प्रयोगों की यहाँ पे सूची दी गई है जो भी आपको प्रयोग करने हैं। जैसे कि जड़ के प्रकार का प्रयोग है, कौन कौन सी जड़ें होती हैं, तना होता है, पत्ती होती है, द्विबीजपत्री, एक बीजपत्री जड़ होती है, है ना, ये आपने पढ़ा होगा पहले भी। उसके बाद एक सामान्य पुष्पी पौधों का अध्ययन एवं वर्णन, पुष्प का विच्छेदन एवं पुष्पी चक्रों, अंडाशय एवं परा परागकोश के कक्षों का प्रदर्शन। ये वही है जो आप, जो आपका पुष्प होता है ना, फूल, उसके अलग अलग पार्ट्स उसको आपको बताना होता है। पेपर क्रोमेटोग्राफी द्वारा पादप वर्णकों को पृथक करना, ये सारे के सारे ना पता है क्या है, ये हैं आपके प्रोजेक्ट्स, ठीक है। जैसे आलू का परासरण मापी द्वारा परासरण का अध्ययन करना। प्रोजेक्ट्स का रोल काफ़ी ज़्यादा होता है विज्ञान के अंदर, तो मैं तो आपसे आशा करूँगी कि आप इनको करने की कोशिश करें स्कूल में या जहाँ पर भी आप कर सकें, जो पॉसिबल हो उतना करें, ताकि आप विज्ञान को अच्छे से समझ पाएँ। ओके, तो ये था हमारा सारा सिलेबस स्टूडेंट्स। आज के लिए बस इतना ही। अब हम मिलेंगे अपने अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय।